RBI के लिए prepare करना चाते हो लेकिन confused हो कि self study करे या coaching join करे अगर coaching join करे तो online coaching join करे कि offline coaching join करे तो इस particular वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ इस particular topic की तो चलिए शुरू करते हैं अगर आप ये सवाल मुझसे पिछले साल पूछते हैं 2019 या 2020 में तो शायद मेरा जवाब ये होता कि अगर आप self study करना चाते हो interested हो motivated हो dedicated हो तो आप self study करो लेकिन क्योंकि ये 2021 है और यहाँ पर pattern completely change हो चुका है RBI का जैसा कि आप लोगों को पता ही होगा जिनने नहीं पता उन्हें मैं इस वीडियो में बताऊंगा क्या-क्या changes हुए हैं तो मैं recommend नहीं करूँगा उन students को जो completely fresher है जिनने अपने senior अपने ब्रदर से पता चला है अपने कलीक से batch meet से पता चला है कि RBI vacancies निकालता है और आपको इसके लिए prepare करना चाहिए तो मैं recommend करूँगा कि आपको mentor की help ज़रूर लेनी चाहिए ताकि आपके जो chances है RBI के अंदर जाने के पहले ही attempt में वो बढ़ सके होता क्या है self study में basically बहुत छोटा सा difference होता है जो बच्चे course लेते हैं उनमें और जो बच्चे course नहीं लेते self study पे focus करते हैं उनमें लोग क्या सोचते हैं कि हम इतनी महेंगी coaching क्यों join करें अगर market में books है तो हम उसी से पढ़ लेते हैं वो उसे as an expense count करते हैं आपको कभी भी as an expense count नहीं करना उसको हमेशा as an investment count करो और coaching जो है वो first time अगर आप completely fresher हो और आप मालो non commerce background से हो तब आपको definitely join करना चाहिए in fact जो students commerce background से है उन्हें भी course जरूर join करना चाहिए अगर वो first time prepare कर रहे हैं तो specifically reason क्या है reason बहुत simple है self study पर जब आप जाओगे ठीक है तो आपको 10 books के नाम मैं बता सकता हूँ बहुत easily phase 1 के लिए phase 2 ESI और finance और management के लिए लेकिन competition इतना बढ़ चुका है कि आज के time पर अगर मैं आपको किसी book का नाम भी बता हूँ तो technically it's not possible for you to complete the entire content of a single book at a particular time interval अगर दो महिने का time है आपके पास ESI खतम करने का आपको मैं अगर दो या तीन book बताऊँ आप कभी खतम ही नहीं कर पाऊगे उसको secondly ये है कि अगर आप खतम भी कर लोगे तो आपको पता नहीं है कि उस particular book में से क्या-क्या relevant है exam perspective से क्या-क्या नहीं है यहां पर आपको hard work तो करना ही करना है साथ में you should also keep this in mind कि smart work जो है वो बहुत important है यहां पर secondly अब मैं बात करने वाला हूं उन लोगों की जो अभी कहीं job नहीं करते ठीक है completely fresher है वो सोच सकते हैं starting के एक-दो महिने दे सकते हैं self-study में अगर उन्हें लगता है कि self-study में मैं उतना dedicated नहीं prepare कर पा रहा हूं dedicatedly या फिर मैं कहीं ना कहीं अपने path से भटक रहा हूं क्योंकि मेरे पास relevant source या relevant content नहीं है तो उनको definitely किसी ना किसी course में जाके enroll करना चाहिए after doing the thorough research की market में कौन से ऐसा mentor है जो अच्छा या relevant content provide करवा रहे है second जो मैं बात करने वाला हूँ वो यह है कि जो working class है उनके पास इतना time नहीं है कि वो book से बैटके पड़े तो definitely उनको mentorship के जरूरत पड़ेगी ही पड़ेगी चाहे आप पहला attempt दे रहे हो चाहे दूसरा attempt दे रहे हो आपको miss नहीं करने चाहिए coaching किसी coaching को join करके रखो क्योंकि होता क्या है कि जब आप किसी coaching को join करके रखते हो तो आपके पास content पूरा होता है आपको बस time dedicate करना होता है उस content को खतम करने के लिए market में बहुत सारे mentors आपको content दे रहे हैं बहुत सारे मिल जाएंगे आप quality check करके accordingly ले सकते हो कोई भी course और आप prepare कर सकते हो ठीक है अब मैं अगर बात करूँ कि offline coaching join करें या online coaching join करें तो भाई जो job नहीं करते हैं वो तो offline coaching join कर सकते हैं लेकिन कुछ ऐसे students हैं जिनके reviews negative आएं हैं जिनसे मैंने personally बात करी है उनकी तरफ से यह कहना है कि sir independence नहीं है हमारे पास कि हम कब पढ़ें we are completely dependent कि भई mentor कब class ले रहा है Monday MWF ले रहा है TTS ले रहा है बहुत बार skip कर रहे है तो dedicatedly हम नहीं पढ़ पा रहे हैं ना तो अपना time जो है वो particularly allot कर पा रहे हैं preparation में और उनके भरोसे labels complete जो 4-5 महिने में हो सकता है वो 8-9 महिने लग जाते हैं या 7-8 महिने definitely लग रहे हैं तो ऐसे case में और अभी current scenario देख कर कोविड की वज़े से मैं recommend करता हूँ online course जहां पर आपको सारा content मिल सके अच्छा precise content relevant content एक जगे पर मिल सके आपके पास यह independence हो कि आप अगर सुबह देखना चाहो तो सुबह पढ़ो दिन में पढ़ना चाहो दिन में पढ़ो रात को पढ़ना चाहो रात को पढ़ सको और ए queries अगर कोई भी doubt होता है तो वो resolve कर पाओ इस वीडियो में सिर्फ इतना ही अगर आप additional information जानना चाहते हो RBI के बारे में, SEBI के बारे में, NABAD के बारे में या फिर और किसी exam के बारे में आप strategy, time table, किसी books के बारे में information लेना चाहते हो तो मेरा जो Instagram page है वहाँ पे मुझे DM करो मैं लगबग लगबग हर किसी को वहाँ पे reply देता हूँ timely क्योंकि वहाँ पे मिर पास access होता है लोगों को text करने के लिए और कोई information चाहिए तो भी आप मुझे से वहाँ पे connect हो सकते हो Thank you so much guys for watching this video अगर आपको ये video पसंद आई तो please subscribe जरूर करना और like करे भीना मत जाना Thank you guys